हेलो स्टूडेंट्स, तो जेईई मेंस का टेंथ पॉइंट, ब्रोशर का टेंथ पॉइंट आज डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर इंस्ट्रक्शंस मेंशन है उन बच्चों के लिए जो एग्जाम इस बार JEE main 2021 का देने वाले हैं। स्टूडेंट, अभी अगर तक, अभी तक अगर आपने लाइक और शेयर नहीं किया तो मेक श्योर लाइक और शेयर कर दो। आप हमारी प्रीवियस वीडियोस देख सकते हो जो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगी। वहां पर हमने पार्ट बाय पार्ट आपके लिए पूरे ब्रोशर की वीडियो एक्सप्लेन करके वन बाय वन लाइन डाली हुई है, तो अगर आपको कोई डाउट होगा तो वहां भी पूछ लीजिएगा। चलिए, टेंथ पॉइंट है इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस फॉर कैंडिडेट कि भैया क्या इंस्ट्रक्शन है, देख लेते हैं फटाफट से। Those candidate who wish to appear for B architecture as well as B planning, मतलब जो बाकी दो बीटेक को छोड़ के बाकी दो एग्जाम के लिए जा रहे हैं, बी आर्किटेक्चर और बी प्लानिंग के लिए, will have the duration of examination 3:30 hour, which is from 3 to 6:30। आधे घंटे का एक्स्ट्रा टाइम वहां पे दिया जाएगा जो बच्चे बी आर्क और बी प्लानिंग के लिए जा रहे हैं। Candidates are advised to report at the examination center well in time, that is 2 hour before, 2 hour before. जैसे मैंने बताया था कि 9 बजे आपका एग्जाम स्टार्ट होगा, तो कोशिश करनी है 7 बजे तक आप वहां पर रीच कर जाएं, ताकि 7:30 से एंट्री स्टार्ट हो जाएगी। Candidate should take their seat immediately after opening the examination hall. If the candidate do not report in time due to any reason, that is traffic jam, train, bus delay, etc., they are likely to miss some of the general instructions to be announced in the examination room. The Nta shall not be responsible for any delay. भाई अगर आपने डिले हो गए आप बहुत ज़्यादा, तो क्या होगा, आपको लेट सपोज एंट्री दे दी गई, 10-15 मिनट का जो गैप हुआ, अगर उसमें एंट्री दे दी गई तो वहां पर आपकी जो इंस्ट्रक्शंस है, मेन इंस्ट्रक्शंस है ऑनलाइन के केस में, वो आपकी रह जाएंगी, तो उसके लिए एनटीए रिस्पॉन्सिबल बिल्कुल भी नहीं है। The candidate must show on demand, जब वो एंट्री कर रहे होंगे, द एडमिट कार्ड डाउनलोडेड जो आप प्रिंटेड लेकर आएंगे, ठीक है, from the NTA website for admission in the examination room और hall. The test centre staff on duty is authorised to verify, वो वेरीफाई करेगा आपको एक एक स्टेप पे कि क्या क्या आपके क्रेडेंशियल्स हैं, वो सारी चीजें फॉलो करेगा। और आपका ये पूरा काम ये बनता है दोस्त कि आप उसको सपोर्ट करें, जल्दी जल्दी ना करें, उनका देखो काम है करना, और आपका काम ये है कि उनको सपोर्ट करना, उनको कॉपरेट करना। अब जिसकी भी कोई दिक्कत होगी, किसी की भी कोई अगर एडमिट कार्ड में कोई भी दिक्कत हुई, तो भैया वहां पे जो सुपरिटेंडेंट है, सेंटर सुपरिटेंडेंट है, वो वहां पे चार्ज लेगा, वो वहां पे डिसाइड करेगा कि आपका क्या करना है, ठीक है। तो मेक श्योर यार सारी चीजें बार बार हम आपको बताते आ रहे हैं कि सारी चीजें ढंग से करके जाना, क्योंकि पूरे साल की मेहनत सिर्फ एक किसी चीज के पीछे रह जाएगी, तो बिल्कुल भी कैजुअली, कैजुअली बिहेव मत करना। A seat regarding indicating roll number will be allotted, हर एक बच्चे को एक रोल नंबर के हिसाब से सीट मिल जाएगी, उसी में उसको बैठना है, ये यहाँ पर लिखा है, कोई भी रिक्वेस्ट नहीं होगी कि मैं तो मेरा भाई है, वो तो मेरा दोस्त है, वहां बैठा दो, ऐसा कोई काम चलेगा नहीं, ठीक है ना। उसके बाद the candidate should ensure that the question paper available on the computer is as per his और हर सेलेक्टेड ऑप्शन। मतलब मैंने बंगाली चूज किया था तो मुझे बंगाली दिख जाना चाहिए, अगर मुझे पंजाबी दिख गया तो मुझे कुछ नहीं समझ आने वाला, ठीक है ना। तो मेक श्योर कि आप पहले से ही वो चेक कर लें। In case the subject of question paper, in case the subject Of question paper is other than his or her opted subject, the sub may be subject to the notice of invigilator. जो इन्विजिलेटर वहां पे होगा उसको उसी टाइम इमीडिएटली एक मिनट के अंदर बता देना, क्योंकि एक सेकंड में पता चल जाएगा कि लैंग्वेज क्या है क्वेश्चन की। अगर आपको सिर्फ और सिर्फ एक पर्टिकुलर नेटिव लैंग्वेज आती है which is like Bengali, Madrasi और व्हाटएवर जो भी लैंग्वेज होती है, अगर आपने उस लैंग्वेज को वहां पे नहीं ऑब्जर्व किया तो भैया पूरा पेपर खराब हो जाएगा। तो जल्दी से जल्दी उसको रिजॉल्व करने की वहां पे कोशिश करना और इन्विजिलेटर को डायरेक्टली फटाफट बता देना। Candidate may approach to the centre superintendent also, जो वहाँ पे सेंटर इंचार्ज होगा उसके पास भी आप जा सकते हैं अगर कोई आपको टेक्निकल या फिर कोई भी इमरजेंसी आपको प्रॉब्लम आ रही है। तो अगर आपको लग रहा है इन्विजिलेटर बिजी है किसी और के साथ, तो भैया फटाफट उससे बात करिए कि सर मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है, मुझे चाहिए, तो आप उसको वहाँ पर देख सकते हैं। <coughs> ठीक है, उसके बाद अगर कोई भी इश्यूज आ रहे हैं आपको सीबीटी के रिगार्डिंग, तो आप जो हेल्पलाइन नंबर है उस पर भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। In such a candidate, in case a candidate by furnishing false, ठीक है। अब भैया ये बड़ा काम खराब है, ये बच्चे कुछ कर जाते हैं कभी कभी कि भैया दो शिफ्ट में बैठ गए किसी तरीके से फॉर्जरी करके, तो मत बैठना गलती से भी, आपको ऑलरेडी यार चार दे दिए अटेम्प्ट, और कितने चाहिए भाई। तो अगर ऐसा हो गया तो रिजल्ट खत्म हो जाएगा, एप्लीकेशन डिक्लेयर हो जाएगी और भैया बैंड एक साल के लिए। For those who are unable to appear on the scheduled date, हाँ रीटेस्ट कोई अलाउड नहीं है भैया, जिस दिन मिला है उसी दिन जाना है, उसी शिफ्ट में जाना है, इसके अलावा कोई रीजन नहीं है, वो वाला अटेम्प्ट खत्म हो जाएगा फिर, याद रखना। ओके ठीक है, इसके बाद क्या है, अब क्या क्या लेके जाना है ये देख लो भैया, बहुत जरूरी है। कैंडिडेट्स को क्या क्या लेके जाना है, क्या क्या लेके जाना है। <coughs> प्रिंट कॉपी लेके जानी है किसकी, एडमिट कार्ड की, जो एनटीए की वेबसाइट से डाउनलोड करना है। वन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ वही डालना जो एप्लीकेशन फॉर्म में लगाई थी, वो रिसेंट होगी। Should be taken for pasting, क्योंकि वहां पर अटेंडेंस शीट पे आपको चाहिए होगा, वो लगाना होगा। Any one of the authorise photo ID must be original, valid and non expired. कभी कभी पैन कार्ड ले जाओगे जो एक्सपायर्ड हो जाएगा तो काम खराब हो जाएगा, या फिर जो पासपोर्ट है वो ले जाओगे तो खराब हो जाएगा काम। स्कूल आई कार्ड लेके जा सकते हो, पैन कार्ड लेके जा सकते हो, डीएल लेके जा सकते हो, driving licence, voter ID, passport, Aadhaar card with photograph, e Aadhaar with photograph, ration card with photograph, twelfth class board admit card with photograph और बैंक का पासबुक विद फोटोग्राफ। तो फोटोग्राफ हर जगह चाहिए ही चाहिए, मेक श्योर वो आपकी वेरीफाई होगी ही होगी, और ये सारों में से कोई भी ले जाना भाई, एक चल जाएगा, ठीक है ना भाई, इससे ज्यादा क्या चाहिए यार। उसके बाद पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट जो होगा स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, फ्रॉम द मेडिकल ऑफिसर्स, और, और PWD certificate regarding physical limitation. अब यहाँ पे क्या है, तीन चीजें दी गई हैं फिजिकल जो स्टूडेंट हैं, जो फिजिकल विद डिसेबिलिटीज वाले, उनके लिए तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, क्योंकि उनको वहाँ पे कुछ रिलैक्सेशन मिलेगा, मतलब उनकी जो सेटिंग होगी वो अलग हो सकती है, या बहुत सारी चीजें हैं वो यहाँ पे आगे आपको बताई गई होंगी कि क्या क्या रिलैक्सेशन वहाँ पे मिल रहा है। तो अगर उसको अवेल करने के लिए आपको ये चीजें लानी पड़ेंगी, मतलब मेडिकल सर्टिफिकेट वगैरह ये सब आपको चाहिए होगा यहाँ पे। ओके, तो इसको आप प्लीज ध्यान से पढ़ लीजिएगा, अगर कोई भी डाउट हो तो पूछ लेना। उसके बाद रफ शीट आपको दी जाएगी, रफ वर्क आपको दिया जाएगा ये करने के लिए आ, कि आपको अगर कोई भी रफ वर्क चाहिए तो वो एग्जामिनेशन सेंटर में आपको मिल जाएगा, तो ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, अपने कोई पेपर वेपर मत लेके जाना भाई, ठीक है ना।
अगर कोई भी उल्टी सीधी चीज करते हो, अनफेयर मीन्स मतलब कोई चीटिंग हो गई, कोई फॉर्जरी हो गया, कुछ भी ऐसी चीज हुई जो नॉन कॉपरेशन में आई वहां पे सेंटर एग्जाम में, तो भैया देखो इस पूरे जो पूरे के पूरे का जो पॉइंट है ना, इस पूरे के पूरे का जो पॉइंट है वो सिर्फ ये है कि भैया आपका पेपर कैंसिल कर दिया जाएगा, सिंपल सी बात है। अब यहाँ पे देखो मेन मेन पॉइंट्स हैं जो पढ़ लो ढंग से, ढंग से पढ़ लो कि जो आपको बोला गया है लेके नहीं आना तो मतलब नहीं लेके आना, जैसे कि any stationery item, communication device, accessories, eatable items, ornaments और एनी अदर मटेरियल और इंफॉर्मेशन रेलेवेंट और not relevant to the examination centre in the paper concern. Forever रे मत लेके जाना भैया। Using someone to write examination, पता लगा किसी और को दे दिया जो तू कर ले यार मेरा काम, ऐसा नहीं भाई, कॉपी मत करना, अगर पकड़ेगा तो दिक्कत है। और क्या है, और जितनी भी कोई भी इंफॉर्मेशन या कोई भी रूल है जो इंस्ट्रक्शंस दी गई है उसको अगर फॉलो नहीं करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। और किसी और बच्चे के एग्जाम देने मत बैठ जाना भैया कि हाँ मैं तेरा भर देता हूँ। राइटिंग क्वेश्चंस और एनी अदर मटेरियल, ये भी बहुत बड़ा वो है कि कोई भी गलती मत करना वहाँ पे, कुछ भी उल्टा सीधा ऊपर नीचे मत लिखना। किसी भी ऑफिशियल्स को धमकाया कि यार ऐसे कैसे तू देख लेगा मेरे को, मैं तेरे को देखता हूँ, मत करना भैया, ठीक है। यूजिंग और attempting to use any other undesirable method, मतलब हर एक चीज यार मैं वही बोल रहा हूँ, इसमें सारा का सारा ये लिखा हुआ है भैया। पता लगे लाइन बनी हुई है, लाइन से जाना है, मगर नहीं हम तो भैया जाएंगे, वो भाग गए फटाफट, तो भैया मत करना ऐसी कोई भी चीज, क्योंकि वो जो सेंटर इंचार्ज है ना वो आपका डिसीजन ले सकता है और आपको वहां से हटा सकता है। तो भैया ऐसा कोई भी चीज मत करना, यही यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। अब समझ लो कि क्यों नहीं करना है, क्यों नहीं करनी है। पनिशमेंट देख लो जी क्या है। पनिशमेंट ये है कि अगर, अगर कैंडिडेट इन सब में से ऊपर जितने भी पॉइंट है उन सब में से अगर किसी में भी पकड़ा गया, किसी में भी प्रूफ हो गया या वो दिख गया या सुपरिटेंडेंट ने इन्फॉर्म कर दिया, तो candidate would be debarred for 3 years. 3 साल के लिए खत्म हो गया काम आपका, 3 साल के लिए काम खत्म। मतलब जेईई मेन का टाइम तो एडवांस का तो गया ही गया, जेईई मेन का भी गया। तो भाई ऐसा कोई भी काम प्लीज प्लीज रिक्वेस्ट कर रहा हूं मत करिएगा, उन लोगों के साथ पूरा कोऑपरेट करिए क्योंकि वो लोग भी आपके लिए ही हैं, ठीक है। उसके बाद कैंसिलेशन हो जाएगा ऐसे स्टूडेंट्स का, जितने भी स्टूडेंट होंगे जो भी ऐसी कुछ हरकतें करते हैं उनका रिजल्ट कैंसिल हो जाएगा और आगे के लिए उनको नहीं बैठने दिया जाएगा या किसी और को भी बैठने नहीं दिया जाएगा। उसके बाद पॉइंट आता है डिस्प्ले ऑफ आंसर की चैलेंज। मतलब अगर आपको लगता है कि एनटीए का जब एग्जाम हो गया, अब आप घर पहुंचे, आपको लगा कि यार ये तो आंसर जो है ना ये गलत है, मतलब एनटीए का जब आंसर की आएगा यार ये तो गलत है यार, आंसर तो ये नहीं होना चाहिए, तो आप उसको चैलेंज भी कर सकते हैं। उस चैलेंज के लिए आपको क्या करना होगा, उस चैलेंज के लिए आपको पर क्वेश्चन 200 रुपीज का पेमेंट करना होगा। ओके, 200 रुपीज का क्वेश्चन पे आपको करना होगा। वो आपको पब्लिक नोटिस एक इशू हो जाएगा एनटीए की वेबसाइट पे कि भैया ये ओपन हो गया है, अगर आपको लगता है कि हमारा आंसर की गलत है तो आप उसको चैलेंज कर दो। Only paid challenges made during stipulated time, ठीक है, वो ये कह रहा है कि अगर आप पैसा दोगे तभी माना जाएगा भैया, वरना नहीं माना जाएगा। ओके, NTA decision on the challenges shall be final and no further communication will be entertained. NTA will not inform the candidate individually about their challenges. वो बेसिकली क्या होगा, ऐसा नहीं होगा कि आपने एक रिक्वेस्ट कर दिया तो आपको कॉल आएगा, हाँ हाँ भैया आप सही हो, ऐसा नहीं है। अगर आपने लेट सपोज कहा कि आंसर की गलत है तो वो आंसर की रिवाइज होकर अपडेट हो जाएगी और आपको वो खुद देखना है, अपडेट लेना है, ठीक है। Nta आपको कॉल नहीं करने वाला। उसके बाद the result will be compile तो फाइनल, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, फाइनल आंसर की डिक्लेयर हो जाएगी। उसके बाद कोई भी एंटरटेनमेंट नहीं होगा आपका। और इवेल्युएशन ऑफ एमसीक्यूज नॉर्मल चीज़ है ये। डिटेल जो है पूरा का पूरा Nta के स्कोर का वो आपको बता दिया जाएगा बाद में कि क्या होता है क्या नहीं होता। जो आपके रिकॉर्डेड रिस्पॉन्सेज हैं, मतलब जो आपने जैसे ओएमआर होती है, ओएमआर पे आपको आप रिकॉर्ड करते हो, कोई रिस्पॉन्स फिल करते हो, वो आपको दिखाया जाता है नीट के अंदर। वैसे ही जेई में आप जो ऑनलाइन रिस्पॉन्स फिल करोगे वहाँ पे क्वेश्चन पेपर में, वो आपको वहाँ पे डिस्प्ले किया जाएगा ताकि आप अपनी संतुष्टि के लिए देख पाओ कि आपने ये क्वेश्चन अटेम्प्ट किया था, ठीक है। तो स्टूडेंट ये रहा बेसिकली हमारा जो इंस्ट्रक्शंस थी मेन एडमिट कार्ड को लेकर, और हमने यहाँ पे बात करी आंसर की चैलेंज को लेकर। तो स्टूडेंट्स अगर आप और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे साथ बने रहिए। मेक श्योर आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप लोगों के पास ऐसी और अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहें और हम लोग आपके साथ बने रहेंगे एक एक अपडेट के साथ। Thank you so much and all the very best. Thank you.